अस्सलामुअलैकुम, मैं ज़ुलेखा अरफात ज़ुलेखास किचन से। तो चलिए आज हम बनाते हैं बढ़िया सा दाल गोश्त दूधियों वाला। मैं तो दूधी बोलती हूँ, आप लोग शायद लौकी बोलते होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। साधारण यानी ऑर्डिनरी इंग्रेडिएंट से एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी डिश बनाते हैं आज की। चलिए सबसे पहले ना मैंने आधा कप तुअर दाल, ये आप देख सकते हैं, इसे तुअर दाल कहते हैं, ये आधा कप तकरीबन 100 ग्राम मैंने लिया था। और ये है तकरीबन आधा कप, इसे कहते हैं चना दाल। मैंने दो दालों को मिक्स करके पकाया है, तो दोनों हंड्रेड हंड्रेड ग्राम्स है और आधा आधा कप है, जिसे मैंने एक घंटे पहले दो तीन पानी से धो के पानी में भिगाने रख दिया था। अब एक घंटा हो चुका है तो मैं नितार के कुकर के अंदर डाल देती हूँ। इसी के साथ साथ पानी डाल दीजिए। तो मैं यहाँ ढाई कप पानी डाल रही हूँ, नमक आधा छोटा चाय का चम्मच और आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी डालकर थोड़ा सा तेल डाल दीजिए, चला लीजिए और कुकर का ढक्कन लगा दीजिए और इसे फास्ट आंच पर एक दो सीटी खिलाकर स्लो आंच पर तकरीबन दस बारह मिनट तक पकने दीजिए। दस बारह मिनट हो जाए तो उसके बाद बंद कर दीजिएगा। मैं यहाँ पर मेरे पास दो कुकर है तो दूसरे कुकर में मैं यहाँ स्टार्ट कर देती हूँ, लेकिन आपका एक ही कुकर हो तो आप एक एक करके करिएगा। चलिए अब एक दूसरे वाले कुकर के अंदर मैंने तेल डाल दिया। अब इस तेल के अंदर डाल दीजिए गरम मसाले। यहाँ पर मैं दो तेज पत्ते डाल रही हूँ और तीन चार लौंग, चार पाँच काली मिर्च और एक डांडी दालचीनी की, दो से तीन हरी इलायची भी डाल दीजिए और एक छोटा चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा डालकर फास्ट आंच पर तरतरा जाने दीजिए ये सारे गरम मसालों को। जब तरतरा जाए तो इसमें मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज काट के रखी है, स्लाइस करी हुई, ये डाल देती हूँ और इसे बार बार चलाते हुए फ्राई फ्राई कर लीजिए। तब तक फ्राई कीजिए जब तक लाइट गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाती। साइड पर ना ये मैंने धोकर नितार कर प्लेट के ऊपर रखा है, तकरीबन आधा किलो गोश्त है वो, और इसे मैंने साइड पर रखा है। जब प्याज लाइट गोल्डन ब्राउन हो जाए तो ये गोश्त डाल दीजिए। इसके साथ साथ डाल दीजिए तीन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और चूल्हा फास्ट या मीडियम आंच कर दीजिए और उसे बार बार चलाते हुए अदरक लहसुन के पेस्ट को भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक कच्चेपन की खुशबू नहीं चली जाती। अब डाल दीजिए आधा छोटा चाय का चम्मच नमक, आधा छोटा चाय का चम्मच हल्दी, दो छोटे चाय के चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटे चाय का चम्मच भुना पीसा जीरा पाउडर। मैंने चूल्हा स्लो कर दिया है कि नीचे लगे ना ना। और एक छोटा चाय का चम्मच भर कर स्पाइसी वाली लाल मिर्ची का पाउडर और आधा छोटा चाय का चम्मच ये जो गरम मसाला है ना वो पाउडर डाल दीजिए और इसे बहुत अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब आप चाहें तो मीडियम आंच कर सकते हैं, मीडियम आंच में कर देती हूँ और इसे बार बार चलाते हुए दो तीन मिनट तक भून लीजिए। तब तक भूनिए जब तक तेल नहीं छूट जाता। मैं हल्का सा जैसे वन फोर्थ छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल रही हूँ, एकदम नाम का, डालकर मिक्स कर लीजिए। जब दो तीन मिनट हो जाए भून कर तो इसमें मैं डाल देती हूँ पानी।
तकरीबन सवा कप पानी डाल दीजिए और इसे एक बार चला लीजिए। कुकर का ढक्कन लगा दीजिए और फास्ट आंच पर एक सीटी आ जाए तो इसे स्लो आंच करके 12-13 मिनट तक स्लो आंच पर पकने दीजिए। आप चाहें तो 10-12 मिनट, जितना आपको लग रहा है कि आपका गोश्त गल जाएगा। मैंने तकरीबन 11 मिनट तक इसे पकाया है। जब 11 मिनट हो जाए तो चूल्हे को कर दीजिए बंद। चलिए दाल पर आते हैं। प्रेशर अच्छा निकल गया, आप देख सकते हैं दाल तो माशाल्लाह हो चुकी है। अच्छा, मैं झेरनी से झेरती नहीं हूँ, लेकिन आप चाहें तो झेरनी या घोटनी से झेर सकते हैं या घोट सकते हैं दाल को। ये 250 ग्राम छोटी सी मेरी लौकी है, जो लौकी का ये या मैं तो इसे दूधी कहती हूँ, इसे मैंने काट कर डाल दिया है। थोड़े से कड़ी पत्ते में डाल देती हूँ, इसे एक बार चला लीजिए। चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। नमक लौकी के यानी कि दूधी के भाग का डाल दीजिए, आधा कप पानी डाल दीजिए और इसमें उबाल आ जाने दीजिए। और जब उबाल आ जाए तो इसे ढक कर स्लो आंच पर तकरीबन 11-12 मिनट तक पकने दीजिए दूधी को यानी कि लौकी को। गैस्केट मत लगाइएगा कुकर के ढक्कन के अंदर और इसे बिना गैस्केट के लगाकर ढक कर इसे तकरीबन हमें है ना लौकी को 90% तक पकाना है। यहाँ इसे मैं साइड पर रख देती हूँ और गोश्त को चेक कर लेती हूँ। ये देखिए, और गोश्त तकरीबन ये भी 90% तक ही हुआ है। तो अब क्या करना है, जब लौकी 90% हो जाती है, ये देखिए यहाँ पर मैं चेक कर लेती हूँ, माशाल्लाह 90% हो गई है। अब यहाँ आपके हिसाब से मेरे पास मैं दूसरी तीसरी वाली एक पतीली के अंदर डालकर आपको प्रेजेंटेशन करके दिखा रही हूँ, इसके लिए मैं तीसरी पतीली ले रही हूँ। लेकिन आप चाहें तो ये कुकर वाला उस कुकर में डाल दें दूधी वाला, या फिर गोश्त को इस वाले में डाल दें, आपने जैसा करना है। लेकिन मैंने क्या किया है, तीसरी एक पतीली ली है, उसके अंदर सबसे पहले मैंने कुकर का दूधी वाला डाला सारा दाल के साथ, और यहाँ गोश्त वाला भी सारा डाल दिया है इस वाली पतीली के अंदर। और चूल्हा फास्ट आंच पर चालू कर दीजिए। सबसे पहले तो एक बार मिक्स करके इसमें एक उबाल आ जाने दीजिए। हल्का उबाल आने लगा है तो थोड़ा सा हरा धनिया यानी कि कोथमीर बारीक काट कर डाल दीजिए। थोड़ा सा मैं पुदीना सूखा हुआ डाल रही हूँ, आप चाहें तो टोटली स्किप कर सकते हैं या आप चाहें तो फ्रेश वाला भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ एक कप पानी को कुकर के अंदर चलाकर इसमें डाल दिया। अभी कंसिस्टेंसी आपके ऊपर है, आप आधा कप डालें, एक कप डालें मेरी तरह, टोटली आपके ऊपर है। एक मैं यहाँ पर नींबू डाल रही हूँ, जैसे दो छोटे चाय के चम्मच नींबू का रस था, ये डालकर एक बार चला लीजिए। थोड़ा सा आप चाहें तो फिर से कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल सकते हैं। मैंने ज़्यादा स्पाइस नहीं डाला तो तीन चार हरी मिर्चियों को मैंने स्लिट करके डाल दिया है। चूल्हा कर दीजिए स्लो आंच और इसे ढक कर तकरीबन छः सात मिनट तक पकने दीजिए। जब छः सात मिनट हो जाए तब नमक चेक किए कीजिए। मुझे अब हल्का सा कम लग रहा है तो मैंने थोड़ा डाला, फिर इसे ढक कर मैं इसे रहने देती हूँ। मैंने अभी चूल्हा बंद कर दिया है। हाँ, अच्छा, मैं थोड़ी देर के बाद फिर से इसे गर्म करने के लिए रखी हूँ कि ये गर्म हो जाए और आगे का प्रोसीजर मैं करूँ, लेकिन आप चाहें तो वहीं से ही प्रोसीजर शुरू कर सकते हैं बघार का तड़के का। तो मैंने फिर से गरम पे रख दिया था, थोड़ी सी अच्छी गरम हो गई है दाल, ये आप देख सकते हैं क्या बढ़िया सी दूधी आप देख सकते हैं, एकदम खुली खुली भी नहीं लग रही कि बेचारी पूरी फट फूट गई हो, ऐसी नहीं हुई है, एकदम परफेक्टली हुई है कि गल भी गई है ये इसके अंदर और छूट भी नहीं रही है, इस तरीके से होते हैं। और आप जब खाएंगे तो ऐसे लगेगा कि मसलोगे तो एकदम बढ़िया सी घुल जाएगी मुंह के अंदर, और गोश्त भी बहुत अच्छे से हो चुका है। तो ये अच्छी गर्म हो गई है, इसे मैं साइड पर रख देती हूँ।
और एक कटोरी या वाटी रख दीजिए चूल्हे के ऊपर और अच्छा गरम कर लीजिए इसको और इसमें तेल डाल दीजिए। तेल को भी अच्छा गरम कर लीजिए। जब अच्छा गरम हो जाए तो क्विकली इसके अंदर आधा छोटा चाय का चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल दीजिए, मिक्स कर लीजिए और हमारी जो दाल है इसके ऊपर डाल दीजिए। तो ये बढ़िया सी तरी भी आ जाएगी खूब सारी। बारीक कटी हुई कोथमीर यानी कि हरा धनिया डाल सकते हैं। ये मैंने हरी मिर्ची साइड पर रख दी थी थोड़ा प्रेजेंटेशन दिखाने के लिए, तो मैंने साइड पर आपके इसके ऊपर रख दिया और ये बढ़िया से बन गया हमारा मज़ेदार सा दाल गोश्त दूधी वाला, खाने के लिए रेडी है। अब अगर आपके पास एक ही कुकर है कोई बात नहीं, काफ़ी अरसों तक तो मेरे पास भी एक ही कुकर था, तो मैंने मैं क्या करती थी, दाल का कर लेती थी, उसे साइड पर एक बाउल में निकाल लेती थी, फिर गोश्त का कर लेती थी और गोश्त की ग्रेवी के अंदर दाल को भी डाल देती थी और तब मैं ना क्या गोश्त को थोड़ा एट्टी परसेंट तक पकाती थी और उसके बाद मैं ये जो दूधी भी डाल दी, दाल भी डाल दी, सबको मिक्स करके पानी डालकर उसे पकने दीजिए दम पर पंद्रह बीस मिनट तक। तो आप वैसा भी कर सकते हैं। इस रेसिपी में हरी मिर्ची और लाल मिर्ची का इस्तेमाल अपने स्वाद अनुसार कीजिएगा।
तो है ना मज़ेदार रेसिपी आज की। अगर आप ये वाली रेसिपी बनाएं तो मेरे साथ इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने कमेंट्स। मुझे आपके कमेंट्स पढ़ने बहुत अच्छे लगते हैं। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए और उससे ज़्यादा अच्छी लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में इस वाले वीडियो के लिंक ज़रूर फॉरवर्ड कीजिएगा। फिर से हाजिर होंगी नई शानदार दमदार रेसिपी के साथ। अंटिल then take care, अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।